इस प्रेजंटेशन का टॉपिक है एनाट्मी आफ रूट एनाट्मी आफ फ्लावरिंग प्लांट पार्ट फॉर इस डाइग्राम की हल्प से हम डाइकट रूट का ट्रांसपर सेक्शन डिसकस करेंगे यहां पर यह देखिए यह सबसे पहले जो आउटर मोस्ट लेयर होती है वहें सिंगल लेयरड एपिडर्मिस है और एपिडर्मस की सेल्स को आप विजुलाइज कीजिए तो यह देखिए यह कॉंपक्टली आरेज़ड एसल्स हैं और इनमें इंटर सेलूडर स्पेस हमें नही बढ़ाने में बहुत हेल्फुल होते हैं ज्यादा सा ज्यादा वाटर और मिनरल एब्जॉब करने के लिए और एपिडर्मिस के अंदर की तरफ यह जितना भी यह रीजन आपको दिख रहा है इसे हम कोटेक्स कहते हैं यह एपिडर्मिस और यह एंडोडर्मिस की यह लेयर है इसे आगे हम डिस्कस करेंगे तो एपिडर्मिस और एंडोडर्मिस के बीच की यह जितना भी रीजन है इसे हम कोटेक्स कहते हैं यह पुरे गुलाई में होगा रूट तो हमने हापर केवल एक सेक्शन दिखाया हुआ है इस रूट का तो एपिडर्मिस और एंडोडर्मिस और endodermis की जो cells हैं ये देखें, barrel shaped हैं, जैसे धोलक होती है, तो barrel shaped cells इनको कहा जाता है, और इन cells पर एक substance की सुबेरिन की एक thickening होती है, उस thickening को हम casparian thickening कहते हैं, यहाँ पर यह देखें, casparian thickening यहाँ पर यह दिखाई हुई है, यह सुबेरिन एक fatty substance होता है, उसकी thickening इस endoderm की cells पर पाई जाती है, बहुत ध्यान से इस point को समझिएगा, कि अब endodermis के अंदर, अब यह जितना भी tissue पाया जा रहा है, यह पूरा tissue, इसे हम steel कहते हैं, आगे यह term हमने mention किया है, नोर्स में, तो फिलहाल के लिए समझिए, endodermis के अंदर, अब यह जितना भी tissue पाया जा इसे हम steel कहते हैं, और यहाँ पर यह देखिए, steel के components हम पढ़ते हैं, तो यह endodermis के just अंदर पहले तो यह एक ring देखिए आप cells की, यह देखिए, यह एक ring देख रही है आपको cells की, इसे हम pericycle कहते हैं, pericycle को आगे हम discuss करेंगे, pericycle बहुत important role play करती है, secondary growth में, root और stem की जो secondary growth होती है, तो उसमें यह pericycle बहुत important role play करती है, और अब यह देखिए, यह vascular tissue दिखाया हुआ है यहाँ पर, तो यह xylem और phloem का arrangement देखिए, तो जब tissue system में हम discuss कर चुके हैं, तो recall कीचिए, तो यह radial arrangement है xylem और phloem का, जब xylem और phloem different radius पे लाई करते हों, यहाँ पर यह इस radius पे लाई कर रहा है, तो phloem इस radius पे लाई कर रहा है, तो इस तरह के arrangement को हम radial arrangement कहते हैं, तो यह phloem के patches हैं, और यह patches हैं हमारे xylem के, तो यह radial arrangement यहाँ पर देखने को मिल रहा है, अब xylem को आप study कीजिए, तो xylem में यह देखिए, जो छोटे जो ही हैं, यह proto xylem है, य यह वह xylem है, और लेटर स्टेजिज में जो xylem बने थे, वह यह meta xylem है, और proto xylem और meta xylem के arrangement के हिजाब से, हम इनको एंडार किया exarch condition नाम देते हैं, तो recall कीजिए, यह सारी बाते हम tissue system में discuss कर चुके हैं, तो यहाँ पर यह exarch condition हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि जो proto x xylem है, वह बाहर की तरफ, periphery की तरफ लाई कर रहा है, तो यहाँ पर यह हमें exact condition देखने को मिल रही है, और दो से चार xylem हमें देखने को मिलते हैं, फिलाल इस diagram में हमें चार xylem के यह patches देखने को मिल रहे हैं, तो यह patches दो से चार हो सकते हैं, vary करता है species to species, और center में, पिल roots में अधिकतर पित नहीं होता है, और अगर होता है, तो वह बहुत ही थोड़ा होता है, छोटा होता है, तो इस diagram की help से हमने dicot root की anatomy discuss की है, इस diagram में endodermis पर casparian ring यह बहुत अच्छी दिखाई है, यह देखे, casparian ring का है यह और यह endodermis की cells हैं, और endodermis की बाहर यह cortical region इधर यह xylem और यह phloem elements दिखाए हुए हैं, तो इस diagram की help से हमने casparian ring discuss की है, जो कि हमें endodermal cells पर देखने को मिलती है, dicot root anatomy related कुछ important points यहां हमने mention किये हैं, यह सभी points हम discuss कर चुके हैं, यह point हम बताना चाहते थे, जो steel जो हम term बोल रहे थे, कि endodermis के अंदर जितना भी tissue पाया जाता है, उसे हम steel कहते हैं, और इसमें हम pericycle, vascular bundle और पिथ, यह elements हम include करते हैं, dicot root anatomy से related कुछ और points यहां हमने mention किये हैं, यह सभी points हमने diagram की help से discuss कर लिये हैं, यह एक term छूट किया था, जो हमने xylem और phloem के patches देखे थे, तो उन patches के बीच में जो tissue पाया जाता है, वो parent chymetal cells का aggregation होते हैं, और उसे हम conjunctive tissue कहते हैं, बाकि सभी points हम discuss कर चुके हैं, इन्हें आप अपने notes के लिए use करें, यहां हमने monocot root का transfer section दिखाया है, dicot root से काफी similarity है, लेकिन कुछ differences भी हैं, वह differences हम इस diagram की help से discuss करेंगे, तो यहां पर यह देखिए, यह epidermis है, root hair है, यह सारी बाते हम detail में discuss कर चुके हैं, और epidermis और endodermis के बीच का tissue, यह cortical region हो गया, जिसे हम cortex कहते हैं, parent primatus tissue होता है यह, और यह endodermis के लेयर हो गई, और endodermis के अंदर यह pericycle हो गई है, और यहां पर यह tissue, यह जो vascular tissue है, यहां पर थोड़ा सा difference हमें देखने को मिल रहा है, और यह यहां पर यह देखिए, तो यहां पर चार से ज़्यादा हमें देखने को मिल रहे ह हैं elements, हमें xylem के, तो 6 से ज़्यादा जब elements हो जाएं xylem के, तो उसे हम poly arc condition बोलते हैं, यह term हमने आगे अपने notes में include किया हुआ है, तो xylem के 6 से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा यहां पर elements हमें देखने को मिल रहे हैं, तो यह poly arc condition होती है, और यह देखिए, यह proto xylem है, और यह meta xylem है, तो यहां पर root में भी हमें exact condition ही देखने को मिल रही है, और radial arrangement हमें देखने को मिल रहा है, xylem और phloem का, और बीच में यह center में जो tissue है, इसे हम पित कहते हैं, और endodermis पर भी यह हमें casparian thickening देखने को मिल रही है, तो काफी similarity है, dicot और monocot root के anatomy में, बस dicot में difference यह है, कि dicot में जो xylem का number है, वह चार तक हो सकता है, तो से 4 होगा, और जब कि root में यह हमें poly arc condition देखने को मिल रही है, यहां हमने monocot root anatomy से related कुछ points मेंशन किये हैं, तो यह point यहां पर हम एक discuss करना चालते हैं, passage cell के बारे में, तो जब हम endodermis discuss कर रहे थे, तो वहां बताय था आपको कि endodermis पर sobarian की एक deposition होता है, जिसे हम casparian ring कहते हैं, तो कुछ endodermal cells, जो xylem bundles के just opposite light करती हैं, visualize कीजी, अभी अभी हमने आपको TS दिखाया है, transfer section दिखाया है, तो endodermal cells, जो endodermis की cells हैं, कुछ endodermal cells, जो xylem element के just opposite light कर रही हैं, तो वह thin world ही रह जाती हैं, और इन thin world cells को हम passage cells कहते हैं, तो जड़ा सोच के देखिए, इसका क्या purpose हो सकता है, क्योंकि endodermis पर sobarian का deposition है, तो और जो root hair जो absorb करेंगी पानी, तो अब यह sobarian की ring को कैसे पार कर पाएगा, तो यह जो passage cells हैं, वह उस water को और उन minerals को एक direct passage प्रोवाइड करती हैं, xylem elements के अंदर, तो जो water जो अभी root hair की तरफ से आ रहा है, ts को पूरा visualize कीजिए, cross section को visualize कीजिए, तो जो पानी अब root hair की तरफ से आ रहा है, तो वह endodermis की layer है, उसे कैसे cross करेगा, क्योंकि उस पर sobarian का deposition है, तो passage cells की वज़े से, यह जो transport होगा पानी और mineral का, यह बहुत ही efficient हो जाएगा, और पानी बहुत ही अराम से passage cells के through xylem elements में enter कर पाएगा, तो आगे diagram की help से यह passage cells हम दिखाएंगे, तो अब आप के mind में यह question आ सकता है, कि डाइपट route में हमें इस तरह की passage cells नहीं देखने को मिलती है, तो वहाँ पर पानी फिर सुबैरिन की रिंग को कैसे cross करता है, तो यह सारे questions के answer आपको मिलेंगे, जब हम transport in cells, यह chapter जब plants, transport in plants यह जो chapter हमने discuss किया है NCRT का, तो उस presentation में आपको इस बात का answer जरूर मिलेगा, बहुत अच्छी तरह से हमने explain किया है, कि endodermal cells पर सुबैरिन की रिंग होने के बावजूद भी जो water है, वहे endodermis की layer को किस तरह से cross करता है, तो फिलहाल के लिए इतना जान दीजिए कि dicot roots में passage cells पाई जाती हैं, यह cells xylem bundles के against लाई करती हैं, opposite लाई करती हैं, और यह water transport की efficiency को बढ़ाने वाली cells हैं, इस diagram में देखिए, तो यहां पर यह हमने passage cells दिखाई हैं, यह endodermis की layer यहां पर दिखाई है, और endodermis पर यह casparian thickening हमने दिखाई हैं, और यह देखिए, यह xylem elements हैं, और xylem elements के against यह जो endodermal cells हैं, तो यह thin world ही रह जाती हैं, इन पर जो deposition होता है, यह substances का वह बहुत कम होता है, तो इन cells को हम passage cells कहते हैं, तो इन cells के through water बहुत ही अराम से, इस endodermis की layer को cross कर सकता है, monocot root anatomy से related कुछ और points यहां हमने mention किये हैं, यहां पर यह देखिए, यह हमने term add किया है, यहां पर polyark condition, जो हम कह रहे थे, कि xylem के 6 से जादा bundles पाई जाते हैं, तो इस तरह की condition को हम polyark condition कहते हैं, तो इस presentation में हमने dicot और monocot root anatomy हमने पड़ी है, तो अगर आप ध्यान दें, तो केवल एक point of difference यहां पर दिखाई दे रहा है मुझे, कि जो dicot root है, उसमें 2 से 4 xylem element आप बनाईए, जगर exam में आता है, याद कैसे करें, तो वो कुछ tips हम यहां पर दे रहे हैं, तो dicot root में give a 2 to 4 xylem और phloem के elements मिलते हैं, जबकि monocot root में हमें polyark condition देखने को मिलती है, बाकी जितना भी structures हैं, वह लगथग same है, similar है, यहां हमने dicot और monocot root anatomy के कुछ point of differences मेंशन किये हैं, इन्हें आप अपने notes के लिए use करें, तो यहां पर यह देखिए, पैसेज सेल हमने देखी थी, तो पैसेज सेल हमें monocot root में दिखाई दी, लेकिन यह dicot root में absent होती है, उसी तरह से secondary growth, secondary growth केवल dicots में present होती है, monocot में absent होती है, तो जब हम secondary growth इस topic को discuss करेंगे, तो वहां पर यह बात हम और detail में जानेंगे,